नमस्कार दोस्तों, दोस्तों मैं राहूलेगवार फिर से आप सभी का हार्दिक अभिनेंदन करता हूं दोस्तों भगवान गनेश की उत्पत्ती के बारे में लगभग सभी जानते हैं लेकिन जो कथा आज मैं लेकर आया हूं वो बिलकुल अलग है जिसका वाडन लिंग पुराण के हिंदी पीडियेफ के प्रिष्ट संक्या 307 और 308 पर किया गया है जिसके अनुसार एक बार सभी देवता ब्रह्म्ह विश्नु समेद भगवान संकर के पास आये और भगवान सिव को प्रडाम किया तब भगवान सिव ने कहा कि हे देवों तुम्हारा कल्याण हो पताईए आप सभी किस प्रयोजन हे तु हमारे पास पधारे है तब सभी देवता बोले कि हे भोलेनाथ आप तो सर्व ब्यापी है आप से कुछ नहीं छिपा है आप तो जानते ही हैं कि दैत्यों ने हमारा जीवन दुरलब कर रखा है कोई भी यग हवन धार्मिक अनुस्ठान पूरा नहीं होने देते हमेशा हम देवों का अपमान करने वाले दैत्यों से कभी कोई बिख्ण ना हो हम यही आप से वर्दान चाहते हैं अता हे देवाधी देव महादेव आप इसका निवारण करें यह सुनकर पिनाकी सिव ने तथास्तु बोला और गणेश्वर का शरीर धारण किया सभी देवता और गड़ों ने संसार के दुख दूर करने वाले गज गज का मतलब हाथी के मुख वाले दोस्तों कि त्रिशूल धारण करने वाले गजानन को देखा उस समय सिद्ध मुनिश्वर देवता आदियाकाज से फूलों की वर्सा करने लगे तथा गणेश और महेश को प्रडाम किया फिर मूर्तमान सुंदर बालक गजमुग गनेश ने महेश्वर और अभिका को प्रडाम किया तथा भगवान से उन्हें बालक के सिर पर हाथ फेरा और उसके माथे पर चुम्मन किया और कहा कि हे पुत्र तेरा अतार दैत्यों के नास तथा ब्रह्मवादियों के उपकार के लिए हुआ है अध्यापन अध्ययन ब्याख्यान रूपी कर्मों को जो अन्यापूर्वक करते हैं उनके प्राणों का हरण कर दक्षिडाहिन जो यग्य करें उनके यग्य में तु बिग्न कर जो इस्त्री अत्वा पूरुस अपने वर्ण से गिरा है और अपने धर्म का पाला नहीं करता उसके प्राणों का हरण कर हे बिनायक जो इस्त्री या पूरुस तुम्हारी नित्य पूजा करते हैं उन्हें संपत्ति प्रदान कर भक्तों की सदा रक्षा कर तीनो लोकों में तु सर्व पूज और बंदनिय होगा जो मुझको ब्रह्मा को और विष्णु को यज्यादिकों में पूजेंगे उनमें सबसे पहले तुम्हारा पूजन होगा जो तुम्हारा पूजन करके लौकी कर्म करेगा उसका कल्याण तथा तुम्हारी पूजा ना करने व वहीं गंध, पुष्प, धूप आज से तुम्हारा पूजन न करने वाले को चाहे वह मनुष्य हो या देव उसको कोई फलप्राप्त नहीं होगा। ब्रम्ह, विष्णु, महेश तथा अन्य देवताओं का पूजन करने वाला पूरुष्प, प्रथम में तुम्हारा पूजन करके विग्न बाधाओं से रहित रहेगा। तब से जगत में गनेश का पूजन सर्व प्रथम होता है। क्योंकि वह दैत्तों के यग्यों का धंस कर इस प्रकार इसकंद के भाई गनेश की उत्पत्ती हुई वहीं लिंग पुराण में यहां भी बताया गया है कि जो भी इस प्रसंग को सुनेगा या सुनाएगा वह सुखी रहेगा इसको सुनाने वाला या सुनने वाला परमगति को प्राप्त करेगा तथा गनेश्वर के क्था के बारे में तो आप जानते ही होंगे कि माता पारवती ने गनेश जी को अपने मैल से उपन्न किया था तो दोस्तों आपको ये दूसरी कथा कैसे लगी हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताईएगा और ये कथा दोस्तों मैंने बताया भी है कि ये लिंक पुराण के इस प्रिष्ट संख्या पे आप को मिल जाएगी तो प्लीज हेटर्स दूर ही रहें तो दोस्तों अगर कथा अच्छी लगी है तिसे लाइक और शेयर करना ना भूले इसी के साथ मैं राहुला आप से बिदा लेता हूँ नमस्वार